Hello everyone and welcome to Achieve IAS. My name is Akash Vijaran और आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Special Marriage Act 1954 के बारे में। अभी रिसेंटली आपके जितने भी बिल्स आपके लाए गए हैं, चाहे वो आपका उत्तर प्रदेश में हो या फिर आपका मध्य प्रदेश में हो, जितने भी आपके एंटी कन्वर्जन बिल लाए गए हैं, तो उसकी वजह से हमारा काफ़ी ये फ़र्ज़ बन जाता है कि हम लोग जो है Special Marriage Act को अच्छे से स्टडी करें, अच्छे से एनालाइज करें, ठीक है। क्योंकि अभी आपका ये न्यूज़ में भी था फिर, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक जजमेंट आया है इससे रिलेटेड। तो Special Marriage Act में आपको पता है आपका क्या होता है, जितने भी आपके इंटरफेथ या फिर इंटर कास्ट जितनी आपकी मैरिजेस होती हैं, उन मैरिजेस का जो रजिस्ट्रेशन आपका होता है वो आपका Special Marriage Act के अंदर करवाया जाता है, ठीक है। मैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन की बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे प्रोसीजर्स की बात नहीं कर रहा हूँ। प्रोसीजर जो आपका यहाँ पे होता है, प्रोसीजर आपका वो अलग अपने धर्म का अलग रहता है, वो आप कुछ भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ जो है सिर्फ आपकी रजिस्ट्रेशन की बात हो रही है कि रजिस्ट्रेशन जो है वो इस एक्ट के तहत आपका इंटरफेथ और इंटर रिलीजियस जो आपकी मैरिजेस होती हैं, इंटर कास्ट भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, उन उनकी जो रजिस्ट्रेशन होती है वो इस एक्ट के अंदर हमारी की जाती है। और अगर हम सिर्फ एक पर्टिकुलर रिलीजन की बात करें तो ऐसे आपकी the Hindu marriage act भी है, मुस्लिम मैरिज एक्ट भी आपका, तो उसके अंदर आपके जितने भी आपके इंट्रा रिलीजन मैरिज होती है या फिर इंट्रा हिंदू इंट्रा मुस्लिम जो आपकी मैरिजेस होती हैं वो उनके अंदर आपकी जो है रजिस्टर की जाती हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो अभी आपका रिसेंटली इलाहाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर आया था कि सेक्शन फाइव के अंदर जो आपका प्रोविज़न है कि जो भी आपके पार्टीज़ हैं, मतलब जो लड़का लड़की हैं जो शादी करना चाहते हैं, उन लोगों को एक पब्लिक नोटिस देना होता था डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटीज़ को, और उसके बाद जो वो नोटिस होता था वो पब्लिक नोटिस बोर्ड पर उसको अटैच किया जाता था और कोई भी इंसान आकर जो है उसको पढ़ सकता था और अपनी ऑब्जेक्शन वो उस मैरिज के ख़िलाफ़ जो है उठा सकता था। और उसके बाद जो है उस ऑब्जेक्शन के रिगार्डिंग जो है इंक्वायरी की जाती थी और अगर वो ऑब्जेक्शन वैलिड मानी जाती थी तो जो शादी जो है उस उसकी परमिशन नहीं दी जाती थी और रजिस्ट्रेशन उसका नहीं किया जाता था, ठीक है। तो अब डिसीजन क्या आता था ये तो इसमें तो मैं नहीं जाऊंगा, लेकिन सेक्शन फाइव के अंदर जो आपका ये प्रावधान था ये हमारे लिए जानना ज़रूरी था कि सेक्शन फाइव के अंदर जो आपका था ये वाला प्रावधान, इसको इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि ये जो है आपका अब पूरी तरीके से इसको ऑप्शनल हम कर देते हैं, मैंडेटरी आपका ये बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। कोई बाउंडेशन जो है आपका कपल्स के ऊपर नहीं है कि वो इसको जो है दे ही दे इस नोटिस को जो कि आपका फिर बाहर लगाया जाएगा। ये पूरी तरीके से कपल्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो चाहते हैं या नहीं चाहते हैं इसको पब्लिश करवाना, ठीक है। क्योंकि इससे आपका जो राइट टू प्राइवेसी था, क्योंकि प्राइवेसी आपकी काफ़ी इंपॉर्टेंट रह जाती है, तो वो राइट टू प्राइवेसी आपका इसमें इन्फ्रिंज हो रहा था, क्योंकि एक पूरी इन्फॉर्मेशन जो है आप पब्लिक डोमेन में लगा रहे हैं और कोई भी आके उसको पढ़ सकता है, तो प्राइवेसी तो यहाँ पर रही नहीं ना, कोई भी आके पढ़ सकता है, कोई भी आके सब कुछ जान सकता है, तो प्राइवेसी यहाँ पर बिल्कुल नहीं रही। और साथ में जो हमारा एक और राइट हमारा आर्टिकल ट्वेंटी वन में आता है कि हम जो है अपना पार्टनर अपनी मर्जी से चुन सकते हैं, है ना, किसी के इंटरफेरेंस के बिना, स्टेट की इंटरफेरेंस के बिना या फिर किसी और इंसान की इंटरफेरेंस के बिना जो है हम अपना पार्टनर खुद से चुन सकते हैं। आर्टिकल 21 में आपका ये आता है, एक आपका काफ़ी लैंडमार्क जजमेंट था, उसमें आपका बताया गया था, उस जज, उस जजमेंट की हम लोग जो है आगे बात करेंगे। तो ये दोनों राइट्स जो है यहाँ पर आपकी इन्फ्रिंज हो रहे थे, इस वजह से जो है इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ऐसा फैसला दिया। तो the Indian Express में भी जो इसको कवर किया गया, thirty day notice period not mandatory, not mandatory under Special Marriage Act, Allahabad high court का जो है ऐसा कहना है। तो Special Marriage Act अब आपके क्या है इसके बारे में थोड़ा जानते हैं, इसके कुछ प्रोविजंस के बारे में। The Special Marriage Act is a central legislation made to validate and register the inter religious and inter caste marriage. मतलब जितने भी आपके इंटर रिलीजियस और इंटर कास्ट मैरिज होती हैं उनके रजिस्ट्रेशन के लिए जो है आपका ये एक्ट पास किया गया था। It allows to individuals to solemnize their marriage through a civil contract. एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट के जरिए जो है आपके यहाँ पे मैरिज को जो है पूरा किया जाता है। एक तरह से कोर्ट मैरिज इसको कह सकते हैं। पूरे विटनेस जो आपके यहाँ पे होते हैं वो प्रेजेंट रहते हैं, पूरे सबके साइन लिए जाते हैं बाकायदा, पूरे रजिस्टर में जो है इसकी एंट्री की जाती है। तो एक सिविल कॉन्ट्रैक्ट के जरिए जो है यहाँ पर आपके दो इंडिविजुअल्स के बीच में जो शादी का जो पवित्र रिश्ता होता है उसको सोलमनाइज करवा दिया जाता है। No religious formalities are needed to be carried out under the act. कोई रिलीजियस फॉर्मेलिटी की यहाँ पर ज़रूरत नहीं होती और किसी प्रकार की अगर मान लीजिए इंटरफेथ अगर मैरिज हो रही है तो किसी भी, किसी भी प्रकार की यहाँ पर कन्वर्जन की ज़रूरत जो है यहाँ पर बिल्कुल नहीं होती। आप जो है अपने रिलीजन में रहते हुए शादी कर सकते हैं। Provision of the Special Marriage Act, तो सेक्शन फोर की पहले बात करते हैं। सेक्शन फोर में आपकी कंडीशंस कुछ जो है स्पेसिफाई कर रखी हैं कि अगर आपको Special Marriage Act के अंडर आपको अगर शादी करनी है तो कुछ सर्टेन कंडीशंस में जो है आपको क्वालिफाई करना होगा। तो वो कौन कौन सी कंडीशंस है वो आपकी सेक्टर सेक्शन फोर में जो आपकी बताई गई हैं। तो कौन कौन सी कंडीशन एक बार नज़र डालते हैं उन पर। सबसे पहले है it says that neither of the party should have a spouse living, मतलब लड़का या लड़की कोई भी उनमें से किसी का भी एक लिविंग स्पाउस नहीं होना चाहिए। लिविंग स्पाउस का मतलब यहाँ पर है, मतलब लड़का हो तो उसकी कोई वाइफ पहले से नहीं होनी चाहिए और अगर लड़की हो तो उसका कोई पहले से हस्बैंड नहीं होना चाहिए। अगर कोई मैरिज उनकी पहले थी तो उनका डाइवोर्स जो है वो हो जाना चाहिए, डाइवोर्सी जो है वो हो, ठीक है। Both the party should be capable of giving consent, should be sane at the time of the marriage. और जब ये आपकी शादी हो रही हो तो दोनों जो पार्टीज़ हैं वो कंसेंट देने की हालत में हो, मतलब पूरी एग्रीमेंट देने की हालत में हो, ठीक है। अडल्ट वो लोग, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही बात है कि वो लोग जो है अडल्ट हों और सेन पूरी तरीके से दिमागी हालत उनकी ठीक हो, मेंटल जो कंडीशन है वो बिल्कुल नॉर्मल हो, स्टेबल हो और किसी प्रकार के प्रेशर में आकर या इंड्यूसमेंट के अंडर आकर जो है ये डिसीजन ना लिया जाए। The parties shall not be within the prohibited degree of relation as prescribed under the law. तो उनके पर्टिकुलर लॉ के अंदर जो भी आपकी प्रोहिबिशन या रेस्ट्रिक्शन जो है उस रेस्ट्रिक्शन के अंदर भी जो है उनको नहीं आना है। While considering the age the male must be at least twenty one And the female must be at least eighteen. अगर एज की बात करें तो लड़का जो है उसकी उम्र आपकी इक्कीस साल होनी चाहिए और वहीं अगर लड़की की हम बात करें तो लड़की की उम्र आपकी यहाँ पे एटीन ईयर्स जो है यहाँ पर मांगी गई है। तो ये आपकी कुछ कंडीशन जो आपकी सेक्शन फोर में आपकी बताई गई हैं। तो अब आगे सेक्शन फाइव और सेक्शन सिक्स की बात करते हैं कि इनमें से क्या बताया गया। तो सेक्शन फाइव में हमने अभी थोड़ी देर पहले बात की थी, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जो है सेक्शन फाइव के अंदर जो प्रोविजन है उसको ऑप्शनल कर दिया है, उसको मैंडेटरी जो है अब नहीं रखा गया है। तो ऑप्शनल आपका क्या किया गया है कि सेक्शन फाइव के अंदर आपका नोटिस जो मांगा जाता था कि नोटिस आपको देना है जिसको हम बाद में आ, लगा देंगे बाहर पब्लिक बोर्ड पे, उस नोटिस वाले प्रोविजन को जो है यहाँ पर अब ऑप्शनल कर दिया गया है। सेक्शन फाइव में आपको यही मांगा जाता था कि आपको जो है पूरी इन्फॉर्मेशन के साथ एक नोटिस देना होगा लड़का लड़की दोनों को। अगर लड़का लड़की जो है अलग डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं तो दोनों डिस्ट्रिक्ट में जो है आपका ये नोटिस आपका पब्लिश किया जाएगा। और ये तीस दिन का समय होता है, इस तीस दिन के समय के अंदर कोई भी आकर जो है इस शादी के ख़िलाफ़, इस रिलेशनशिप के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ उठा सकता है और फिर जो है उस आवाज़ जो भी वो ऑब्जेक्शन उठाएगा उस डायरेक्शन में आपकी एक इंक्वायरी कंडक्ट करवाई जाएगी और उस इंक्वायरी का कंडक्ट इंक्वायरी को कंडक्ट करवाने के बाद जो रिजल्ट आता है उसमें हम नहीं जाएंगे, वो बात की बात रहती है, वो हमारे इस डिस्कशन का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो अब जो है प्रोविजन को जो है आपका नॉकडाउन कर दिया गया था, मतलब मैंडेटरी इसको नहीं रखा गया, इसको अब जो है ऑप्शनल कर दिया गया है। और सेक्शन सिक्स में जो आपका ऑब्जेक्शन जो उठाई जाती थी, ठीक है, उसकी जो इंक्वायरी जो होती थी वो बताया गया था इसमें। Anyone having an objection to the marriage can file against it within a period of thirty days. तो मतलब जिसको ऑब्जेक्शन होती थी वो आकर जो है अपनी ऑब्जेक्शन को फाइल करवा सकता था। If any such objection against the marriage is sustained by the marriage officer the marriage can be rejected. अगर मैरिज ऑफिसर को जो है वो ऑब्जेक्शन बिल्कुल सही मिलती है इंक्वायरी के दौरान तो वो शादी को जो है रिजेक्ट कर सकता है। The details of the verdict, verdict की डिटेल्स की बात करें तो पब्लिशिंग मैरिज डिटेल्स में ऑप्शनल, तो वही आपकी बात है जो हमने बार बार बात की है कि जितनी भी आपकी डिटेल्स जो है पब्लिश करवानी होती थी उसको जो है ऑप्शनल बना दिया गया है। क्योंकि कई बार ऐसा होता था कि जब वो नोटिस आपका लगाया जाता था ना तो जितने भी डिस्टर्बिंग एलिमेंट्स होते थे, मतलब जिनका कोई नेगेटिव इंटेंशन होता था लोगों का, वो जानबूझ के वहाँ पर ऑब्जेक्शन जाकर अपनी फाइल फाइल करवाते थे। बेशक वो रियलिटी में ऐसा कुछ ना हो, लेकिन वो जानबूझ के जाकर जो है अपनी ऑब्जेक्शन फाइल करवाते थे ताकि जो है लड़का लड़की को वो शादी करने से रोक सकें। क्योंकि हमारी जो सोसाइटी है वो काफ़ी रिलीजन सेंसिटिव है, सबको पता है। तो इस वजह से जो है आपका ये सब करवाया जाता था। तो इसको जो है अब आपका ऑप्शनल कर दिया गया और साथ में आपका जो राइट टू प्राइवेसी और right to choose your partner था वो भी जो है यहाँ पर इन्फ्लुएंस आपका हो ही रहा था। Then directives of for marriage officer, तो मैरिज ऑफिसर को यहाँ पर क्या जो है डायरेक्शंस दी गई हैं, तो इसमें बताया गया है कि अगर लड़का लड़की ऐसा सोचते हैं कि उनको जो है अपना नोटिस पब्लिश नहीं करवाना है तो वो जो है मैरिज ऑफिसर जो है वो किसी भी प्रकार का जो नोटिस है उसको पब्लिश नहीं करेंगे और साथ ही साथ जो भी ऑब्जेक्शंस आएंगी उस शादी के प्रति वो उन ऑब्जेक्शंस को जो है एंटरटेन बिल्कुल नहीं करेंगे, उनके अगेंस्ट में जो है बिल्कुल कंसिडर उसको नहीं किया जाएगा और ना ही कोई इंक्वायरी करवाई जाएगी। हाँ, ये एक अलग बात है कि अगर उनके मन में कोई डाउट है, अगर मैरिज ऑफिसर के मन में कोई डाउट है तो अपनी पर्सनल सेटिस्फैक्शन के लिए वो जो है कोई भी अप्रोप्रिएट डिटेल्स या डॉक्यूमेंट्स उनसे मांग सकते हैं, कोई भी प्रूफ जो है वो उनसे मांग सकते हैं। तो अपनी सेटिस्फैक्शन में रहते हुए, अपनी तरफ से क्रॉस चेक करते हुए अगर वो जो है सब कुछ करेंगे, बिना किसी के प्रेशर में आए, बिना किसी के नेगेटिव थॉट्स में आए, तो जो है डेफिनेटली सब कुछ सही रहेगा। कोई ऐसे चांस होंगे नहीं कि कोई मतलब यहाँ पर चीटिंग या फ्रॉड जैसा कोई केस बनकर आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे मैरिज ऑफिसर को है थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे विजिलेंट होना पड़ेगा साथ के साथ, ठीक है। देन अब basis of judgement is progressive rulings by the Supreme Court. तो किन जजमेंट्स के बेसिस पर जो है आपका ये फैसला सुनाया गया। सबसे पहले आपका आधार केस 2017 वाला, जिसमें आपको बताया गया था कि राइट टू प्रिवेसी जो है वो आपका आर्टिकल 21 जो आपका फंडामेंटल राइट है उसका एक इंट्रिंसिक पार्ट है, मतलब उसका जो है ये काफ़ी एक मेन पार्ट है राइट टू प्रिवेसी, तो उसको जो है आप इन्फ्रिंज नहीं कर सकते, ये एक फंडामेंटल राइट है। देन आपका सेकंड है हादिया मैरिज केस 2018, काफ़ी फेमस आपका ये केस है, ये भी आपका एक इंटर रिलीजियस मैरिज वाला केस था। इसमें भी ये आपका बताया गया था कोर्ट के द्वारा कि जो right to choose a partner है वो आपका एक फंडामेंटल राइट है, और ये भी आपका किसके अंदर आता है, आर्टिकल 21 के अंदर। तो मतलब right to choose a partner is a fundamental right, nobody can take it away from you, ठीक है। 2018 का आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट ये केस है, काफ़ी न्यूज़ में आपका ये रहा था जब आपका अभी ये एंटी कन्वर्जन जो आपके लॉ लाए गए थे बिहार उसमें यूपी में और एमपी में। Then Navtej Singh Johar versus Union of India case 2018, इसमें आपकी जो सेक्शन 377 है आईपीसी की, जिसमें होमोसेक्सुअलिटी को क्रिमिनलाइज कर रखा था, उसको जो है यहाँ पर आपका स्ट्राइक डाउन कर दिया गया था, उसको जो है यहाँ पर आ, नकार दिया गया था कि अब जो है आपकी ये वाली धारा जो है आपकी लागू नहीं होगी, मतलब उसको जो है होमोसेक्सुअलिटी को डीक्रिमिनलाइज यहाँ पर कर दिया गया था। तो इन तीनों केसेस के नाम अगर आप याद रखेंगे, उसको अपने आंसर में इस्तेमाल करेंगे तो काफ़ी अच्छे मार्क्स आपको मिलेंगे, क्योंकि ऐसे जज अगर हम लैंडमार्क केसेस की अगर बात करें, लैंडमार्क जजमेंट्स की बात करें, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रोल प्ले करते हैं और काफ़ी अच्छा एक इंप्रेशन आपका एग्जामिनर के ऊपर पड़ सकता है। Then benefits of the verdict, verdict के क्या बेनिफिट्स होंगे, तो जो कन्वर्जन के जो केसेस आ रहे थे वो डेफिनेटली कम हो जाएंगे, क्योंकि लोग कन्वर्जन के बाद शादी करना इसलिए ही प्रेफर करते थे क्योंकि Special Marriage Act में काफ़ी ज़्यादा ऑब्स्टेकल्स रहते थे, और मेनली आपका जो ये नोटिस पब्लिश करने वाला प्रोविज़न था सब, सबसे मेन तो आपका यही था, क्योंकि काफ़ी प्रॉब्लम इससे होती थी, तो लोग जो है इस वजह से कन्वर्जन करना पसंद करते थे। तो अब जो है कन्वर्जन कहीं ना कहीं थोड़ी कम हमें देखने को मिलेंगे, क्योंकि अब Special Marriage Act के तहत शादी करनी थोड़ी उनके लिए ईजिली हो जाएगी। It shall remove hindrances to interfaith and intercaste marriages, जितने भी आपके हिंड्रेंस और ऑब्स्टेकल्स आपके आते थे इंटरफेथ या इंटर कास्ट मैरिजेस में, वो थोड़े कम हो जाएंगे अब, क्योंकि एक प्रोविज़न ऐसा जो कि काफ़ी प्रॉब्लमेटिक था उसको सुप्रीम कोर्ट ने अब सॉरी इलाहाबाद हाई कोर्ट ने उसको अब उसको क्या कर दिया, ऑप्शनल कर दिया है, ठीक है। तो अब जो भी प्रॉब्लम्स उस प्रोविजन से रिलेटेड थी अब वो कहीं ना कहीं हमें कम होती हुई दिखेंगी। It shall provide relief to interfaith couples from being targeted by vigilant groups. तो अब रिलीफ तो डेफिनेटली मिलेगा इंटरफेथ कपल्स को, क्योंकि काफ़ी टारगेट उनको किया जाता था। पता है आपको काफ़ी ऐसी आपकी विंग्स हैं, काफ़ी ऐसी आउटफिट्स हैं आपकी जो इंटरफेथ कपल्स को काफ़ी टारगेट करती हैं, तो कहीं ना कहीं उनको थोड़ा बहुत रिलीफ मिलेगा, क्योंकि अब एक जुडिशरी के द्वारा जो है उनके फेवर में एक डिसीजन दिया गया है। The next है कि इशू क्या होंगे इस वर्डिक्ट से रिलेटेड, ठीक है। तो पहला है आपका doing away with the public notification of the marriage could increase the cases of cheating. अब वो नोटिफिकेशन अगर पब्लिक डोमेन में नहीं लगाई जा रही है तो ऐसा हो सकता है कि किसी का कोई स्पाउस हो वो लिविंग हो। हमने सेक्शन फोर में बात की थी ना कि किसी का भी जो है लिविंग स्पाउस नहीं होना चाहिए, तो ऐसा हो सकता है कि किसी का कोई लिविंग स्पाउस हो और पब्लिक डोमेन में नोटिफिकेशन ना आने की वजह से जो है वो अब केस आपका दब जाए और किसी को पता ना लगे। तो ये आ, मेरे को लगता है इतना बड़ा ये इशू आपका है नहीं, क्योंकि अगर इंक्वायरी अच्छे से की जाएगी, अगर प्रूफ सारे सारी डिटेल्स अगर अच्छे से जो है उनको इन्वेस्टिगेट किया जाएगा, तो ये चीटिंग के जो केसेस हैं इनको कहीं ना कहीं तक कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली इनको हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हमें मैरिज ऑफिसर की तरफ से थोड़ी आ, आ, जो है अवेयरनेस की हम यहाँ पर मांग करेंगे कि वो जो है थोड़ा अवेयर रहें, थोड़ा सतर्क यहाँ पर रहें, काफ़ी एक्टिव वो रहकर इन्वेस्टिगेशन अपनी करें, तो जो है डेफिनेटली हम ये चीटिंग के केसेस को कब कर सकते हैं और मोस्ट प्रोबेबली हम कर लेंगे अगर वो एक्टिव रहेंगे तो। It can facilitate anti social activities such as forceful conversion. Forceful conversion जैसी चीज़ों को जो है यहाँ पर बढ़ावा मिल सकता है, ऐसा जो है यहाँ पर एक इशू बताया गया है, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे कि जो भी हो वो लोगों के हित में हो, किसी के अगेंस्ट में ना जाए। अगर कंसेंटिंग एडल्ट्स हैं, अगर पूरी मर्ज़ी उनकी शादी करने की है तो कोई भी उनको ना रोके, ये बात सबको समझनी चाहिए, ठीक है। तो I hope आपको सब कुछ समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम आपको हुई नहीं होगी। और Special Marriage Act आपके लिए अभी के सिनेरियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आप कृपया करके जितने भी आपके लैंडमार्क जजमेंट्स की हमने बात की उनको याद रखना और सेक्शंस प्लीज़ याद रखना, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए thank you so much. Subscribe Achieve IAS and join on Telegram. Thank you.